कि भारत के फॉरेन मिनिस्टर जो Dr Jayshankar हैं, उन्होंने वो टफ लाइन ली है पाकिस्तान के ऊपर।
जयशंकर ने पाकिस्तान को दो टुक आतंकवाद का एक्सपोर्टर बता दिया है।
पाकिस्तान के साथ ये भी आप जानते हैं कि विषय जो है सालों से वो जो आतंकवाद का विषय जो है, cross border terrorism, how do we find a solution to it so that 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 can not be the policy of a good neighbour.
आतंकवाद पर मोदी से लेकर s jayshankar ने पाकिस्तान को खरी नसीहत भी दे दी है और समझा दिया है कि अब आतंक बिल्कुल बर्दाश्त नहीं।
दहशतगर्दी से उन्होंने जोड़ा है, आतंकवाद से जोड़ दिया और उनका कहना यह है कि वही जो पॉलिसी हमेशा रहती है वो वही है कि इसमें दहशतगर्दी का है मसला।
मोदी थ्री पॉइंट ओ इस खित्ते में बहुत बड़ी तब्दीली लेके आ सकता है। अगर Narendra Modi साहब चाहें, ये खित्ता जो है वो ये ये यूरोप बन सकता है, लेकिन इसके लिए मोदी साहब को फैसला करना है।
और इसको कैसे हम रिजॉल्व कर पाएंगे और कैसे इसका सोल्यूशन निकालेंगे, इसमें हम हमारे लिए पाकिस्तान के साथ सिर्फ यही पॉलिसी।
प्राइम मिनिस्टर मोदी की foreign policy Modi three point O जो कह रहे हैं, उसकी आपको ट्रेलर जो है ना, ट्रेलर दुनिया को दिख गया।
जयशंकर ने कहा, उन्होंने कहा जी कोई दुनिया में ऐसा मुल्क नहीं है जिसने टेररिज्म को, दहशतगर्दी को प्रैक्टिस किया हो जिस तरह पाकिस्तान ने किया है। और मुझे बताएं दुनिया में कहाँ हुआ है।
Dr Jayshankar ने ओथ लेने के बाद पहली बार जब पाकिस्तान की बात की तो दहशतगर्दी की बात कर दी, दहशतगर्दी से उन्होंने जोड़ा है, आतंकवाद से जोड़ दिया और उनका कहना यह है कि वही जो पॉलिसी हमेशा रहती है वो वही है कि इसमें दहशतगर्दी का है मसला और इसको कैसे हम रिजॉल्व कर पाएंगे और कैसे इसका सोल्यूशन निकालेंगे, इसमें हम हमारे लिए पाकिस्तान के साथ सिर्फ यही पॉलिसी है। देखिए ना, तो ये चीज़ हमें बताती है कि हमें अगले पाँच साल पाकिस्तान के साथ भारत के जो ताल्लुकात हैं, रिलेशंस हैं, वो वैसे ही मिलेंगे जैसे कि पहले थे और इसमें कोई तब्दीली आने की कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा। हाँ, कोई ऐसा ही कुछ हो कि तब्दीली आ जाए और अच्छाई की तरफ तब्दीली हो, पॉजिटिव तब्दीली हो, तो मेरा ख्याल है कि अच्छा होगा। लेकिन ये तो शायद zero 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 point something, पता नहीं कित एक फ़ीसद से भी कम ही इसकी कोई एक्सपेक्टेशंस नज़र आती हैं। वो कहा जाता है कि अगर नवाज शरीफ जो हैं वो इसको संभालें तो फिर वो ऐसी पॉलिसीज़ बनाएंगे जो कि वो इस तरह का कोई चांस नज़र नहीं आ रहा अफ्रीकन कंट्रीज़ के। लेकिन आप आगे आने वाले दिनों में देखेंगे कि वो ऐसे ऐसे इवेंट करेंगे, इंडिया ने ऐसे ऐसे इवेंट कर डालने हैं इस टर्म में अपनी। आप देखिएगा कि मोदी साहब ने किस किस को बुला डालना है, मतलब देखते के देखते रह जाओगे, मुझे तो ऐसा लग रहा है। तो पाकिस्तान तो उसमें, पाकिस्तान is nowhere, कहीं नज़र नहीं आ रहा कि कहीं पर भी ऐसे किसी इवेंट में पाकिस्तान शामिल होगा। और कितनी बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेज और समिट्स अब स्टार्ट होने जा रही है इंडिया में, जो कि आप देखेंगे कई साल तक ये जारी रहेंगी, जो जो कुछ वहाँ पे। लेकिन उसमें ज़ाहिर है कि आप ना तो शामिल होना चाहते हो ना शामिल किया जाएगा आपको। कोई भी कंट्री जो नहीं इसमें पार्टिसिपेट करना चाहता और वो समझता है कि देखें ना आ, अब जो उनके साथ एग्रीमेंट्स पूरी दुनिया के होंगे उसमें आप तो शामिल नहीं होंगे, जबकि उसमें ग्लोबल साउथ भी शामिल होगा और उसमें अफ्रीकन कंट्रीज भी शामिल होंगे, लेकिन एक मुल्क शामिल नहीं होगा जो कि नहीं होना चाहता। तो अब ये पाकिस्तान को सोचना है कि उसने आ, किस तरफ रुख करना है या शामिल होना या नहीं होना। ये बात याद रखिएगा कि ये नहीं कहा जा सकता पाकिस्तान इसलिए नहीं हो रहा शामिल क्योंकि चाइना का डर है। नहीं, चाइना तो खुद ट्रेड कर रहा है इंडिया से। चाइना और इंडिया के बीच तो कोई कॉन्फ्लिक्ट आप समझे है ही नहीं। एक जो कॉन्फ्लिक्ट है वो उसको बस है ही, वो ट्रेड खत्म करेंगे वो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा के? कभी भी नहीं। चाइना कभी ट्रेड खत्म नहीं करना चाहेगा उस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से। खुद वो अच्छे टर्म्स पर है, लेकिन पाकिस्तान जो है वो उसके टर्म्स इंडिया के साथ कभी भी ना अच्छे होने देता है कोई और ना वो रखते हैं, और खुद भी नहीं वो ज़ाहिर है कि रखना।
प्राइम मिनिस्टर मोदी की फॉरेन पॉलिसी मोदी थ्री पॉइंट ओ जो कह रहे हैं उसकी आपको ट्रेलर जो है ना, आपको येस्टरडे ओथ टेकिंग सेरेमनी में वो ट्रेलर दुनिया को दिख गया और मुझे भी दिख गया। ये देखिए, जब हम बात करते हैं नेपाल की तो नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दाहाल प्रचंड ये कल आ रखे थे और वहां पे मोहम्मद मुइजू प्रेसिडेंट ऑफ मालदीव्स भी आ रखे थे। अब मालदीव्स है, उसको क्लासिकली हम इंडिया का नेबर नहीं मानते, क्लासिकली नहीं मानते इंडिया का नेबर, लेकिन नियर नेबर तो है यार, बगल में तो है हमारे, हमें मानना पड़ेगा। अगर आप इंडिया के, जिसको if if I speak in strictly maritime terms, जो इंडिया का वेस्टर्न सी बोर्ड है, तो अगर आप साउथ की तरफ जाएंगे सीधा वहीं पे पड़ता है, ऐसे मालदीव्स पड़ता है बिल्कुल, it's it's towards the southern end but west, south west आप कह सकते हैं एक तरीके से, though it's it's more south south west. I don't want to get more technical in that, but आप ये इसकी लोकेशन देखिए, ठीक है जी, मालदीव्स की पहली बात। दूसरी बात आप ये नोट करिए कि यहां पे नेपाल, नेपाल हमारा इमीडिएट नेबर है, हमारे कल्चरल और रिलीजियस टाइज हैं नेपाल के साथ। तो Nepal is a very very old and reliable friend and a partner and a brother country.
Bharat के फॉरेन मिनिस्टर जो Dr Jayshankar हैं, उन्होंने वो टफ लाइन ली है पाकिस्तान के ऊपर, और वो एक जगह पे बैठे हुए ये कह रहे थे कि इंडिया जो है वो तो I T को एक्सपोर्ट करता है, लेकिन जो पाकिस्तान है वो इंटरनेशनल टेररिज्म से उसका ये मतलब है। अब क्वेश्चन ये है कि, और काफ़ी देर से ये हो रहा है कि पाकिस्तान से कोई शख्स उनको रिस्पॉन्ड नहीं करता, पाकिस्तान से कोई शख्स उनको रिस्पॉन्ड नहीं करता। और अगर आप ये देखें कि <clears throat> एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, चार दफ़ा, लेकिन कभी किसी शख्स ने ये पाकिस्तान से एज ए फॉरेन ऑफिस से फॉरेन मिनिस्टर ने, एक आम किसी पाकिस्तानी मिनिस्टर ने कभी रिस्पॉन्ड नहीं किया उनको। और ये मेरी समझ से ज़ाहिर बात है, चीज़ें थोड़ी सी बाला बाला, मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तानी सरकार का इससे क्या मुराद है।
पाकिस्तानी सरकार इससे क्या हासिल करना चाहती है जब वो समझते हैं कि हमें इंडिया को जवाब नहीं देना। जब उनका दिल करता है, जैसे उनका दिल करता है, वो आपको रिस्पॉन्ड कर लेते हैं और वो आपके बारे में बयान दे देते हैं। लेकिन पाकिस्तान से कभी किसी ने बयान नहीं दिया। मेरी मेरी ये जिसे कहते हैं ना एक नादान सोच में ये सब कुछ नहीं आ रहा। अब Dr Jayshankar ने कहा, उन्होंने कहा जी कोई दुनिया में ऐसा मुल्क नहीं है जिसने टेररिज्म को, दहशतगर्दी को प्रैक्टिस किया हो जिस तरह पाकिस्तान ने किया है, और मुझे बताएं दुनिया में कहाँ हुआ है, और ये इंडिया के खिलाफ कर रहा है। और उन्होंने कहा इंडिया जो है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक्सपर्ट है, पाकिस्तान इंटरनेशनल टेररिज्म का एक्सपर्ट है। सो Dr Jayshankar जब इस तरह की बात करते हैं तो बड़ी नाप तोल के करते हैं, बड़ा सीजन डिप्लोमेट है। Later on twenty ten twenty twelve में इंडिया को पता चला that we should link Pakistan with the terrorism because देखें कि इंटरनेशनल डिस्कोर्स डेवलप हो रहा है। अब इंटरनेशनल कम्युनिटी चली गई है, लेकिन इंडिया वहीं खड़ा हुआ और वो एक ही चीज़ है वो कर रहा है कि देखें जी। एंड इन बिटवीन पाकिस्तान की फेल्ड डिप्लोमेसी जो है, उसने जो कश्मीर का जो इशू था वो सारे का सारा that became, उसकी जो जो रेलिवेंस बनी वो ये बनी कि उसको उन्होंने दहशतगर्दी से लिंक कर दिया। So whatever is happening in Kashmir, they link it automatically with दहशतगर्दी। और अगर आपको याद हो, क्योंकि हम लोग ध्यान नहीं देते तो और हमें पता नहीं चलता, अगर आपको याद हो कि जब सर्जिकल स्ट्राइक की थी इंडिया ने, तो nobody from international community supported Pakistan. सब ने एक ही बात की, उन्होंने कहा हाँ जी ये इंडिया का एक लेजिटिमेट हक है। That was a very significant बात थी, बहुत सिग्निफिकेंट चीज की। उन्होंने कहा जी ये ठीक है, they came from for hot pursuit, they came for something like this and this is the right and so and so. So internationally Pakistan की किसी ने बात नहीं सुनी। अब इसमें एक तो पाकिस्तान के अंदर जो लड़ाइयाँ हो रही हैं, झगड़े हो रहे हैं, आपस में मारधाड़ हो रही है, किसी को कुछ पता नहीं दुनिया में क्या हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे तख्त की जंग है, कुर्सी की जंग है। और ये कुर्सी की जंग इतनी तेज हो गई है कि जो इस्टेब्लिशमेंट इसमें कर रही है, अदालतें कर रही हैं, जो चीज़ें हो रही हैं, गंद जो है वो अपने अरूज पे है इस वक्त, सियासी गंद जिसे आप कह सकते हैं वो अपने।